जहिन साथियों, साथियों आज हम लाये हैं इस यूटूब चैनल पे जिसका नाम है साइंस स्किल तो इस चैनल पे हम ला रहे हैं वी रेगुलर बी एड फर्स्ट इयर के कोर्स नमबर थ्री का फुल सॉलुशन जिसका नाम है लर्निंग एंड टीचिंग तो साथियों आज हम कोश्चन लाये हुए हैं लर्निंग एंड टीचिंग के मौस्ट वी वी एक कोश्चन जो की ये लेक्शर टू है इस कोर्स नमबर थ्री का आज का कोश्चन है साथियों स्रीजनवादी द्रिष्टी कोन से अधिगम के सिच्छन सास्त्री शिधानतों का वर्नन करें यानि कि स्रीजनवादी द्रिष्टी कोन से हमको अधिगम यानि कि सिखना अधिगम मन्ने होता है लर्निंग सिखने की उद्सुकता इसको सिच्छन सास्त्री शिधानत का वर्नन करना तो चली इसके आंसर की और आगे बढ़ते हैं लिखा हुआ है स्रीजनवादी द्रिष्टी कोन से अधिगम के सास्त्री शिधान्त का वर्नन निम लिखी थै जहां आप देख पा रहोंगे उसके नीचे 6 शिधान्त है जिसका वर्नन हम करेंगे बारी-बारी से पहला है प्रयास एवं भूल का सिधान्त दूसरा है सास्त्रिय अनुबंध का सिधान्त और तीसरा है अंतर द्रिष्टी या सूझ का सिधान्त और नमबर फोर है पदानु कर्म में अधिगम का सिधान्त और पाँचवा है अभी प्रेरना का सिधान्त और छठा है क्रिया शिल करना है तो यहीं छे सिध्धान्त का वर्नन किया जाता है तो चलिए सेकेंड पेज जो है वह थोड़ा सा बहुत छोटा छोटा दिख रहा है इसको हम जूम कर रहे साथियों ताकि आपको किलियर नजा रहा है तो चलिए पहले की पेज में तीन सिध्धान्त था और यहां पे सिध्धान्त उसके बाद साथियों अगला है परियास एवं भूल का सिध्धान्त यानि कि जो पहले हम लोग देख रहे थे पहला जो सिध्धान्त है वो परियास एवं भूल का सिध्धान्त इस सिध्धान्त का परतिपादक थौर्णडाइक है एक बैग्यानिक है जिनका नाम है थौरनडाइक तो ये परियासेवं भूल के सिध्धान्त को परति पादक है उन्होंने बताया कि अगर हम किसी भी बालक की उतेजना बढ़ा दे तो वह उसके प्रति अनुकिरिया करता है यानि कि इस सिध्धान्त में ये बताया गया है कि किसी भी बालक की उतेजना को बढ़ा दिया जाए तो उसके प्रती वो क्या करता है अनुक्रिया करता है बार बार उस अनुक्रिया को देवराता है और उसमें सिखने की छमता भी बढ़ती है यानि कि छोटे बच्चों को देखते होंगे कुछ न कुछ वो पर्यास करते रहता है एक ही चीज को बार बार उ सास्त्रिय अनुबंध का विसिधांत जो कि दूसरा है इस सिधांत का परतिपादक पावलो थे इस सिधांत का परतिपादक यानि कि जो दिये हैं उनका नाम क्या है पावलो इसके अनुशार यदि हम किसी की उतेजना के समानतर अगर कोई संकेत निर्धारित कर देते हैं तो यह वह समान परतिकिरय करता है जितना की उतेजना बढ़ाने पर करता था यानि इस सिध्धांत का परतिपादक पाव raging उथे उनका यह कहना है कि हम किसी को भी उतेजना के सामांतर कोई शंकेत का निर्धारन कर देता है जैसे मालेजे कि कोई हमें उत्सा बढ़ाता है चलो तुम कर लिए कर लिए तुम कर सकते हो तो अंदर से वो एनर्जी आता है उतेजना आता है उस काम करने का एक दम सक्ति आता है तो इसी को पालो के मनोबे ज्यानिक कोहलर, कोफता और वार्दी मर यानि की तीन बैज्यानिकों का नाम आता है अंत द्रिष्टी और सूज के सिधान्त को देने के लिए तो साथियों यहाँ पे अंत्र द्रिष्टी का जो सिधान्त है वो जर्मानी के मनोबै ज्यानिक कोहलर, कोफ्ता और वर्दीमर है इन बैज्यानिकों के अनुशार हम अपने बुद्धी के छोटे छोटे अंस में नहीं देखते हैं बलकि यह एक संगठित अवस्था के रूप में देखा जाता है यानि इनका कहना है यानि कि अंत्र द्रिष्टी और सुज के सिधान्त जो है जर्मानी के मनोबै ज्यानिक कोहलर, कोफ्ता और वर्दीमर ये तीन बैज्यानिकों ने मिल कर दिया है इनका ये कहना है कि हम बुद्धी को छोटे-छोटे अंस में नहीं देखते हैं बलकि मेरा जो बुद्धी काम करता है वो सभी समिलित रूप में, संगठित रूप में काम करता है चलिए आगे हम देखते हैं आगे है पदानु कर्म में अधिगम का सिधान्त अब ज़रा देखते हैं कि इसमें क्या बताया गया है तो इस सिधान्त में सिखने के मानविय च्छमता के शाकारातमक परिवर्तर के रूप में बताया है यानि इस सिधान्त में सिखने की जो मानविय च्छमता एक मानो का सिखने की जितनी च्छमता है उसको इसमें बताया गय जिसे कोई भी ब्यक्ति बिसेश अर्पन करता है इसके अनुसार सिखना ब्यक्ति के मस्तिस्क के अंदर घटित होने वाली एक परकिरिया है इसके अंतरगत सिखने के कई प्रकार बताया गया है पदानुकर्म में अधिकम का जो सिधान्त है इस सिधान्त में क्या बताया गया तो एक मानो का च्छमता के रूप में ये काम करता है जिससे कोई भी ब्यक्ति बिशेश अरपन कर सकता है अरपन का मतलब क्या पास सकता है इसके अनुसार सिखना ब्यक्ति के मस्तिस्क के अंदर घटित होने वाली एक परकिरिया है इसमें क्या होता है तो किसी ब्यक्ति के मस्तिस्क दिमाग के अंदर एक घटित होने वाली पर किरिया है इसके अंतरगत सिखने के कई परकार बताए गया है इस सिधान्त के अंतरगत सिखने के कई परकार बताए गया है चलिए तो अगला सिधान्त है जिसका जिक्र किया गया है अभी प्रेरना का सिधान्त ये नमबर पाँच है किसी भी सिच्छन का मुख्य विंदू अभी प्रेर्णा यानि कि मोटिवेशन अभी प्रेर्णा का सिधान सिच्छन के लच्छ को निर्धारित करता है यानि अभी प्रेर्णा किसी को कुछ समझाने से मोटिवेट करने से उसके लच्छ को निर्धारित किया जा सकता है नैतिक, चरित्रिक एवं संस्कृतिक मुल्यों का विकास इनिमें होता है याद रखेगा अभी प्रेर्णा से क्या होता है तो बच्चों के अंदर नैतिक, चरित्रिक और संस्कृतिक मुल्यों के विकास होता है अभी प्रेर्णा के सिछार्थी को आंत्रिक बल प्रदान करती है याद रखें अभी प्रेर्णा सिछार्थी जो है उसको एक आंत्रिक बल प्रदान करती है जिसमें क्रिया सिल बना रहता है इसमें अधिगम के प्रती रूची उत्पन होती है याद रखें इसमें क्या होता है तो अधिगम के प्रती एक रूची आती है चलिए उसके बाद है अगला सिधान्त और ये लाश्ट है क्रिया सिल्टा का सिधान्त इस सिधान्त का मुख्य उदेश करके सिखना है याद रखेंगा इस सिधान्त का मुख्य उदेश क्या है तक क करके सीखने कि किसी वी चीजे को किरिया हैंने की चीजे को करके सीखना पढ़के नहीं सिच्छा ग्रहन करने वाला जबहूं आ हख़ा स्वैं करने वाले ऊज्वां म्हानत्य होते हैं अपने आप ही खुद महनत करता है तो वह उसके स्थाई ग्याद में सामिल हो जाता है, यानि कि अगर कोई भी काम खुद से करियेगा, तो आपको एक ग्यान में सामिल हो जायेगा, आपको एक idea मिल जायेगा, चाहिए कोई भी काम हो, यह सिधान्त विद्यार्थि के वास्तविक और लोकन को उत्साहित करता है, बिल्कुल साही अब चुकि यह तो किरिया कलाप है, काम करके ही ग्यान प्राप्त होता है तो इस से क्या होगा विध्यारतियों में रियलिटी यानि कि वास्तों में जो ग्यान होगा उसकी प्राप्ती होगी इस सिधान्त में सिछार्थी जितना अधिक किरिया कलाप में सामिल होता है उसका ग्यान उतना ही ब्यापक होता है यानि इसमें बताया गया है कि इस तरह का ग्यान यानि कि किरिया कलाप करके अगर किसी भी चीज़ को समझता है तो जितना किरिया कलाप जादा करेगा उसका ग्यान भी उतना ही जादा बढ़ेगा तो साथियों ये थे लर्निंग और टिचिंग के मौस्ट विवी आई कोशन जिसको हम लोग देख रहे थे तो साथियों आई होप कि आप इसे अच्छे से समझे होंगे और आप सीधा यही कोशन आएंगे तो आप ऐसे ही कोशन को सजाकर बीट के एकजाम में लिखेंगे तो आपको अच्छे माक्स आएंगे साथियों हम से जुड़े रहने के लिए इस चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें सेयर करें और लाइक करें तो साथियों फिर हम मिलते हैं अगले क्लास में अगले वीडियोज में तब तक के लिए धन्यवाद